एलो हेलियों आज हम देख सोफ्टवेर इंजिनिरिंग इस डिफाइं अधैसे मिन सौफ वन इंजिनिर the दिसिप्लियन है जिसका देखती है कि हम प्रॉड्यूस कह ने क्वालिटी सौफ्टवेघ सोफ्टवेघ देखियर ऑन टे तका मतलब है कि जो तनि पर डिलीवर हो रिदिन बज़ड हो इंद सब्सक्राय जो इस लिर्कोइर्मेंट में और न जैसे एक़्वार्मेंट ले लेते हैं यह हमारा पैन है इस पैन अगर यह हमें टाइम पे अवलेबल नहीं होगा तो फिर हम अपना काम नहीं कर सकते टास्क नहीं कर सकते तो यही चीज अगर जो चीज हमें टाइम पे अवलेबल नहीं है जैसे हम पैन से हम कुछ लिखना चाहते हैं लेकिन वह हमारे पास नहीं है तो हम उसका कोई benefit नहीं है उसी तरह अगर हम software जिस software के हमें जरूरत है अगर वह software हमें time पे अविलेबल नहीं होगा तो फिर वह वेस्टेज उसका कोई यूज भी नहीं है ठीक है और budget में होना चाहिए मिन्स हर कोई उसको purchase कर सके जो जिसको उस चीज की जरूरत है अगर वह उसके budget में नहीं है तो वह purchase कर सकेगा ठीक है यही चीज है software engineering ठीक है इसमें सबसे पहले common term है वह software software क्या होता है कि software होता है program documentation and operating system program program क्या है program is a combination of source code and object code program को हम generally कहते है collection of instruction या set of instruction which perform a specific task ठीक है और यह फिर हम कह सकते है program in technical language और in programming language program is a combination of source code and object code ठीक है उसमें documentation आ जाता है documentation क्या है कि documentation के अंदर और operating system procedure जो operating system में उसके अंदर यह सब चीज़े आ जाते हैं जैसे set of instruction to set up and use the software system and instruction on how to react to the system failure कि जो system failure है तो उसके कैसे उस पर operating system काम करेगा यह चीज़े आ जाती है documentation operating system में ठीक है उसके बाद हम देखते हैं हमारा प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट इस डिलीवर टू दक कस्टमर वट इस डिलीवर टू कस्टमर इस कॉल डॉड़क्ट कि जो डिलीवर हो रहा है कस्टमर को वह एक प्रोड़क्ट है ठीक है अब जैसे उसमें आ जाता है source code specification documentation manuals यह documentation यह सब क्या है product है ठीक है उसके बाद हम देखते हैं process process क्या है process is the way in which we produce software ठीक है it is a collection of activities that leads to a part of a product ठीक है यह collection of activities है जो क्या है वो लेड करते हैं to a part of a product जो part of a products है ठीक है process क्या है process एक way है in which we can produce a software जिसमें हम software produce कर सकते हैं यह हमारा topic है software engineering का यह basic है इसके बाद हम पढ़ेंगे software life cycle model कौन कौन से software life cycle model होते हैं या फिर हम उसको कहई देते हैं software development life cycle SDLC जिसको हम कहते हैं आगे उस topic में आगले topic में हम यह पढ़ेंगे software life cycle model हम में उसके जोक्रबड़ जूसराए हूँ, जो कहते हैegilography kita model झाल जो choosing हम अरो녹 tehdा, के आप ए लिएक है झाल में यह हमारा है रो था और उना जाम कहते है यह ग्रत है